नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है सरल हिंदी यूट्यूब चैनल पर। आइए पढ़ते हैं Class 5 मैरीगोल्ड बुक का chapter wonderful waste, chapter 2 wonderful waste. यह चैप्टर बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी है जो केरल के त्रावणकोर की है। केरल में त्रावणकोर एक राज्य था बच्चों, और यह केरल के ठीक मध्य में था, जिसकी राजधानी पद्मनाभपुरम थी। बहुत बड़ा राज्य था ये, तमिलनाडु और कन्या कन्याकुमारी तक फैला हुआ था। तो बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी, आइए पढ़ते हैं। सबसे पहले इसमें दिया हुआ है waste can be quite useful. कोई भी चीज जिसे हम वेस्ट कहते हैं, कूड़ा करकट कहते हैं, वो बहुत उपयोगी हो सकती है। Find out for yourself from this story. आइए ये स्टोरी पढ़ेंगे और आप खुद पता लगाएंगे कि वास्तव में कोई भी चीज वेस्ट जिसे हम कहते हैं बेस्ट हो सकती है, और हम चाहें तो प्राप्त कर सकते हैं best from the waste. Once the Maharaja of Travancore ordered a grand dinner in his palace. Palace यानी महल। त्रावणकोर के महाराजा ने अपने महल में एक ग्रैंड डिनर पार्टी रखी। In the afternoon before the dinner, उस दावत से पहले, उस पार्टी से पहले आफ्टरनून में the Maharaja entered the kitchen to survey the dishes that had been prepared for the feast. है ना, उन्होंने दोपहर में और डिनर के टाइम से पहले, दोपहर के बाद रसोई घर जो था उनका, जहां रसोई बन रही थी, उस ग्रैंड फीस्ट के लिए, ग्रैंड डिनर के लिए, बड़ी दावत के लिए, वहां उन्होंने प्रवेश किया यह जानने के लिए कि कौन-कौन सी डिशेस बनाई गई है और क्या तैयारी है। ठीक है, तो what are you going to do with those vegetable scraps. महाराजा ने वहां रसोई के पास में रखी एक टोकरी में देखा कि वहां पे बहुत सारे वेजिटेबल स्क्रैप्स, सब्जियों की बची खुची कतरन जो होती है वो वहां पर रखी हुई है, छीलन और कतरन, जिसको स्क्रैप्स कहा है। तो उसका क्या करोगे ये पूछा त्रावणकोर के महाराजा ने कुक से, रसोईया से पूछा। ही आस्क्ड, क्या पूछा? What are you going to do with those vegetable scraps. ये जो वेजिटेबल स्क्रैप्स है इनका आप क्या करेंगे? जब उन्होंने ऐसा पूछा तो कुक को कोई जवाब नहीं था उसके पास। उसने बोल दिया कि ये तो वेस्ट है, इसको फेंक दिया जाएगा।
है ना। जब राजा ने pointing to the basket of scraps near the cook, इशारा किया उस बास्केट की ओर जिसके वो स्क्रैप्स रखे हुए थे, तो द कुक रिप्लाइड, उस कुक ने जवाब दिया, दे आर वेस्ट, वो सब कूड़ा करकट है, वेस्ट थिंग है, we will throw them away, हम उसे दूर फेंक देंगे। जैसे ही उन्होंने ये कहा, राजा ने सख्ती से जवाब कहा वापस से कुक से कि you can not waste all these bits and pieces of vegetable. आप ये जो वेजिटेबल की कतरन है, ये जो टुकड़े हैं, ये पीसेस है, इनको आप इस तरह से वेस्ट नहीं कर सकते, बर्बाद नहीं कर सकते। Find a way to use them, इनका कोई तरीका देखो जिससे ये उपयोग की जा सके। The Maharaja commanded sternly and walked away. महाराजा ने सख्ती के साथ, कठोरता के साथ ये बात कही और वहां से चल दिए। और जब महाराजा किसी कुक से, रसोइये से ये बात कह दे तो बच्चों निश्चित है कि कुक की सिट्टी पिट्टी गुम हो जाएगी, सोच में पड़ जाएगा। तो the cook was in a fix, वो बेचारा उलझन में पड़ गया। यहाँ फिक्स का मतलब है उलझन, कठिनाई। तो उस समय वो कुक जो था, रसोइया, एक उलझन में था। And kept staring at the vegetable scraps for some time. थोड़ी देर तक तो वो सब्जी की उस कतरन जो रखी हुई है ये इस टोकरी में, इसको देखता रहा, देखता ही रहा। At the vegetable scraps for some time, थोड़ी देर तक वो उसकी ओर देखकर विचार करता रहा। सडनली, सडनली मतलब एकाएक, अचानक, and idea flashed across his mind, उसके दिमाग में एक आइडिया आया। He took all the vegetable bits, washed them and cleaned them well. उसके बाद क्या किया रसोइये ने, सारे वेजिटेबल की उस कतरन को, उन टुकड़ों को लिया, उनको वाश्ड यानी उनको धोया, क्लीन देम वेल और अच्छी तरह से उनको साफ किया। उसके बाद क्या किया, then he cut them into long strips, लंबी कतरनों में, लंबी स्ट्रिप्स में उसको काटा। He put them in a huge pot. Huge pot का मतलब होता है एक बड़ा बर्तन जिसमें गर्म किया जा सकता है, तो मटके जैसा बड़ा बर्तन है। देखिए यहाँ पे ये रसोइये ने इस बड़े बर्तन में ये सारी चीजें रख ली, उसने डाल दी और उनको आग पर रख दिया पकाने के लिए, है ना। He put them in a huge pot and placed it on the fire to cook. Next आगे क्या किया उसने, he ground some fresh coconut. Fresh coconut यानी ताजा नारियल लिया, ग्रीन चिली हरी मिर्चें ली और गार्लिक टुगेदर और लहसुन, लहसुन मिर्च और कोकोनट, इन तीनों को लिया और इन तीनों को उसने पीसा।
ठीक है, और उसका पेस्ट बनाया। उसके बाद क्या किया उस पेस्ट का? He added this paste and some salt to the cooking vegetables. वो जो वेजिटेबल जो कुक कर रहा था उन कतरनों से, उस वेस्ट से, उस ह्यूज पॉट में, उस बड़े बर्तन में उसने ये पेस्ट जो बनाया था उसको थोड़ा नमक के साथ में मिक्स कर दिया, डाल दिया। और जब वो गर्म हुआ, पकने लगा, तब क्या हुआ? A tempting smell started coming from the pot. उस पकने वाले जो सामान था, तो उस बर्तन से जिसमें ये सामग्री पक रही थी, उससे एक बड़ी ही लुभावनी, मनमोहक, मन को भाने वाली बड़ी अच्छी खुशबू आने लगी। Now he whipped some curd and added it to the curry. तो वो जो करी बन रही थी उसमें क्या किया कुक ने, थोड़ा सा कुछ दही लिया और उस दही को फेंटा, घोटा, उसको मिलाया, अच्छे से मिक्स किया और उस करी में उसने उसे डाल दिया। He also poured a few spoonful of coconut oil and decorated the dish with curry leaves. उसके बाद उसने नारियल का तेल लिया, पूरी चम्मच भरी, और उसको उस पॉट में डाल दिया जिसमें वो डिश बना रहा था। और डिश जब उसकी बन गई, पक गई, तो उसने जो करी पत्ता होते हैं, करी लीव्स बोलते हैं, उसके साथ उस डिश को उसने सजा दिया। Lo and behold, the new dish was ready. लो, देखो, आश्चर्य से देखो, ये नई डिश एक तैयार हो गई। The cook served this new dish to the guest that evening. और उस इवनिंग को जो ग्रैंड फीस्ट था, बड़ी दावत थी, उस दावत में जो मेहमान आए थे उन सबको कुक ने जो डिश बनाई थी वेस्ट मटेरियल से सब्जी के, इसको सबको उसने सर्व किया। अब ये तो नई चीज थी, इसका नाम किसी को पता नहीं था। Everyone was eager to know the name of new dish. हर कोई नाम जानना चाह रहा था कि ये नई डिश कौन सी है भाई। द कुक थॉट, कुक ने सोचा, एंड थॉट, और सोचता रहा थोड़ी देर तक। Then a name came to his mind, और उसके दिमाग में एक नाम आया। He named it avial, और उसने क्या नाम दिया उसका? एवियल, ओ वी उल, इसको एवियल नाम दिया। Avial become famous all over Kerala and is now one of the dishes in a traditional Kerala feast. और ये एवियल उस दिन से इतना अच्छा लगा खाने वालों को कि ये फेमस हो गया, प्रसिद्ध हो गया। वही नहीं, पूरे केरला में एवियल डिश बनाया जाने लगा। और आज की तारीख में एवियल केरला का एक पारंपरिक भोजन है, पारंपरिक डिश है, फीस्ट है। And imagine It all came from a basket of waste. और मजेदार बात यह है कि ये इतनी बढ़िया डिश कहाँ से आई? उस टोकरी में जो वेस्ट मटेरियल था सब्जी का, जो स्क्रैप्स था, जो छीलन थी, उसके द्वारा उन्होंने ये इस तरह का बढ़िया सा एक डिश तैयार किया और केरला में ये डिश प्रसिद्ध हुआ। यहाँ पे बच्चों ये चैप्टर, ये छोटी सी स्टोरी खत्म हो जाती है। हम देखिए लैंग्वेज को जब भी पढ़ें तो हमें शब्दों का अर्थ बहुत अच्छी तरह मालूम होना चाहिए और जो भी सेंटेंस हम पढ़ते हैं तो फॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस हमारे ध्यान में आना चाहिए, है ना। ये छोटी सी स्टोरी है, इसमें त्रावणकोर के महाराजा ने एक बार बहुत बड़ी दावत दी। उस दावत में जो सब्जी का वेस्ट मटेरियल था, जो स्क्रैप्स थे, उसका उपयोग करने के लिए कुक को कहा गया, बड़ी सख्ती के साथ कहा, तो उसने सारे उस वेस्ट मटेरियल को, सब्जी के उन टुकड़ों को, उन स्क्रैप्स को पहले वॉश किया, साफ किया, धोया और उसको एक बड़े बर्तन में पकाया। उसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स डाले, कोकोनट चिली और गार्लिक का पेस्ट बना के डाला, फिर उसमें दही डाला। जब डिश बन गई तो करी पत्तों से सजा दिया और उसका नाम दे दिया एवियल। ठीक है, अब यहाँ कुछ शब्द है बेटा, पैलेस, ये जो मैंने आप लोगों की सुविधा के लिए कुछ डार्क कर दिए, हो सकता है इनका मीनिंग आपको पता हो, लेकिन आपको समझना है, एक बार फिर से विचार करना है जिनके बारे में आपको पता नहीं है। पैलेस एक बड़े महल को कहते हैं, है ना। पैलेस जो रॉयल हाउस होता है ना, किसी राजा का, किंग का, royal house of a king, उसको हम बोलते हैं पैलेस। बिफोर यानी पहले, जैसे आफ्टर होता है उसका अपोजिट है बिफोर, है ना। महाराजा एंटर्ड, महाराजा ने प्रवेश किया। सर्वे ऑफ डिशेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है। महाराजा ने क्यों प्रवेश किया? To survey of dishes that had been prepared for the feast. जो फीस्ट के दावत के लिए जो डिशेस बनाई गई थी उसका उन्होंने सर्वे किया। ठीक है, पॉइंटिंग का मतलब होता है शोइंग, दिखाया इशारा करके कि टोकरी में जो ऐसा रखी हुई है जो वेस्ट चीज है, इसका आप क्या उपयोग करोगे। वेस्ट का मतलब होता है जो वेस्ट होता है, कूड़ा होता है जिसको। थ्रो देम अवे, थ्रो मतलब फेंकना। ठीक है, यहाँ पे स्टर्नली, स्टर्नली का मतलब मीनिंग है स्ट्रिक्टली बोला गया, हार्शली बोला, हार्श वर्ड में कि आप इसको बर्बाद नहीं कर सकते हैं। ठीक है, सडनली यानी अचानक, एकाएक, और फ्लैश्ड अक्रॉस हिज माइंड यानी idea came in his mind, अचानक उसके दिमाग में एक आइडिया आया। तो देखिए ये हमें पता होना चाहिए, टेक मीन्स लेना, टेक का जो, अ, सेकंड फॉर्म है वर्ब का वो टुक होता है पास्ट टेंस में। ऐसे ही वाश से वाश्ड और क्लीन से क्लीन बनाए। तो ये कुछ वर्ड है जो आपको समझना है, देखना है। आइए इसमें न्यू फ्रेशेस जो दिए हैं, इन ए फिक्स का मतलब अभी मैंने बताया था आपको, a situation hard to escape from, कोई ऐसी सिचुएशन जो आपके लिए कठिनाई पैदा कर देती है उसको आप इन ए फिक्स बोलेंगे। Flash across the mind, suddenly think, है ना। अचानक आप कुछ चीज सोचते हैं, लो एंड बिहोल्ड, ये एक मुहावरा है, लुक व्हाट अ सरप्राइज, देखो क्या आश्चर्यजनक चीज बन गई। ट्रेडिशनल फीस्ट है ना, hearty meal for many guest served on a special. हर, हर राज्य में हर जगह कोई ना कोई चीज ट्रेडिशनल होती है। हमारे मध्य प्रदेश में मालवा में दाल बाफले ट्रेडिशनल फीस्ट है, है ना। ऐसे ही उड़ीसा की अपनी फीस्ट है, असम की अपनी फीस्ट है। आइए थोड़े सा दो तीन question answer जो छोटा सा इसकी एक्सरसाइज पर विचार करते हैं बच्चों। What are the preparations in the palace for? बहुत ही सिंपल सा है कि उस पैलेस में, महल में किसकी प्रिपरेशन हो रही थी। बिल्कुल इजी है, इसमें आपको क्या करना है तो व्हाट क्वेश्चन को हटा करके आप देयर लिख देंगे, ओनली देयर लिखेंगे और फॉर के बाद आप ग्रेट फीस्ट लिख देंगे। There were the preparation in the palace for great feast, ये आपका आंसर हो गया। व्हाट हटा के आपको देयर लिखना है और फॉर के बाद आपको ग्रेट फीस्ट लिख देना है। आंसर कंप्लीट हो गया। Why did the Maharaja go into the kitchen in afternoon? अभी हमने पढ़ा था कि वो डिशेस का सर्वे करने गए थे जो ग्रैंड फीस्ट दिया था, है ना। तो आप वाई डिड को हटा दीजिए, अब महाराजा के यहाँ से शुरू कीजिए, और चूंकि महाराजा गए थे तो गो का यहाँ वेंट हो जाएगा बच्चों। The Maharaja went into the kitchen in the afternoon to survey the feast, है ना, द डिशेस। ओके, आप देखिए महाराजा वहां क्यों गए थे, जो डिशेस बने थे उस फीस्ट के दिन उसको सर्वे करने के लिए गए थे। अगर आप देखेंगे तो ये पूरा का पूरा सेंटेंस, पूरा का पूरा आंसर आपको यहाँ मिल जाता है। ठीक है, Maharaja went to the palace for kitchen to survey the dishes that had been prepared for the feast. आप only to survey the dishes लिखेंगे तो भी आंसर कंप्लीट होगा, लेकिन, uh, that had been prepared for the feast लिखेंगे तो और ज्यादा कंप्लीट हो जाएगा। सर्वे द डिशेस भी अपने आप में कंप्लीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, What had the cook plan to do with the vegetable scraps? देखिए आपको पता है कि कुक जो था उसने क्या प्लान किया था वेजिटेबल स्क्रैप्स से। स्टार्टिंग में कोई प्लान नहीं था, है ना, देयर इज नो प्लान, है ना, उसके पास कोई प्लान नहीं था। Firstly they there is no plan by the cook, but बाद में क्या हुआ, उसने he took all the scraps, wash and cleans and make a dish. उसने सोचा और डिश बनाई। ठीक है, तो ये इसका है, इसमें इससे कंसर्न पैराग्राफ में आप जाइए और वहीं से इसका क्वेश्चन अच्छे से लिख सकते हैं। Ingredients are the things watch, ingredients are the things that are used to make a dish.
Circle the ingredients of avial in the box below. आपको यहाँ सर्कल लगाना है कि कौन सी चीजें थी। इंग्रेडिएंट्स का मतलब वो आइटम्स, वो कौन कौन से मटेरियल थे, वो कौन सी थिंग्स थी जिसके द्वारा वो डिश बनाई गई। कोई डिश बनाने में जो जो सामग्री लगती है उसको हम क्या कहते हैं, इंग्रेडिएंट्स। चिलीज उसने ली थी तो चिलीज आएगा, कोकोनट आएगा, गार्लिक आएगा, ये तीनों का लेकर उसने पेस्ट बनाया था। ग्राउंडनट नहीं लिए थे, रोस्टेड पीनट्स भी नहीं लिए थे, ब्रोकन बैंगल्स भी नहीं ली थी, वुड भी नहीं लिया था, या स्कर्ट लिया था, है ना। बास्केट की नहीं जरूरत थी, वेजिटेबल स्क्रैप्स उसने लिए थे, पॉट की जरूरत नहीं थी, ह्यूज पॉट लिया था, लेकिन यहाँ नाम वो नहीं है, करी लीव्स उसने जरूर ली थी, ठीक है। तो ये chillies, coconut, garlic, curd, vegetable scraps and curry leaves, ये टोटल जो चीज है 1 2 3 4 5 एंड 6, ये इंग्रेडिएंट्स थे। State whether the following are true और फॉल्स, आपको सही और गलत बताना है। The king had ordered a dinner in the palace, बिल्कुल सही है, किंग ने आदेश दिया था एक ग्रेट फिश के लिए, डिनर के लिए, तो यहाँ आएगा true. No one had heard of, no one had heard of और टेस्टेड एवियल बिफोर, उस ग्रैंड फीस्ट के पहले किसी ने भी उस डिश के बारे में नहीं सुना था जिसका नाम एवियल रखा था। ये सही है या गलत? बिल्कुल राइट है, सही है, किसी ने नहीं सुना था ना किसी ने टेस्ट किया था। The cook had plan to make another dish using the vegetable scraps, जो दूसरी डिश बनाई थी वेजिटेबल स्क्रैप्स से, इसके बारे में कुक ने पहले से ही प्लान किया हुआ था। ये सही है या गलत? बिल्कुल गलत है, उसने कोई प्लान नहीं किया था। राजा ने जब स्ट्रिक्टली बोला उसके बाद उसके दिमाग में आइडिया आया और उसने प्लान किया। तो बच्चों ये सिंपल से कुछ question answer है जो मैंने आपको समझाए। आपको ये पाठ, ये कहानी, ये समझाना कैसा लगा आप कमेंट्स में जरूर दें। और हमेशा ये भी ध्यान रखिए कि घर में और कौन-कौन से आइटम्स ऐसे होते हैं जिनकी आप चर्चा जरूर करें कि आप बेस्ट फ्रॉम द वेस्ट, आप वेस्ट चीजों से कोई बेस्ट कैसे बना सकते हैं। मैं एक थोड़ा सा इशारा आपको कर देता हूँ। बाजार से जब हम लोग मूली लाते हैं तो उसके पत्ते वहीं वेस्ट समझकर फेंक देते हैं। प्याज जब नया आता है तो उसके बारे में भी ऐसा ही होता है। गोभी का केवल ऊपर का वाइट फूल हम ले लेते हैं, बाकी वेस्ट फेंक देते हैं। तो ऐसे कौन-कौन सी वेस्ट मटेरियल होता है सब्जी का, स्क्रैप्स होते हैं, जिनका उपयोग करके अगर आप चाहें तो एक अच्छी डिश बनाई जा सकती है। इसके अलावा भी हम अपनी लाइफ में, अपनी डेली लाइफ में कौन सी ऐसी चीज होती है जिसको वेस्ट समझते हैं लेकिन उससे बेस्ट बनाया जा सकता है। तो ये चैप्टर हमारा यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद बच्चों, अगला वीडियो में एक नया चैप्टर ENGLISH का लेकर आऊंगा। नमस्ते, जय भारत, जय हिंद।